नमस्कार किसान भाइयों, मैं सूर्यदेवल फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही शानदार और अच्छे टॉपिक पर, जिसके बारे में लगातार प्रश्न पूछे जा रहे हैं और किसान भाइयों की इसके बारे में जानकारी भी है, लेकिन आधी अधूरी जानकारी होने की वजह से किसान भाई कुछ लापरवाही कर देते हैं, जिनसे किसान भाइयों को थोड़ा नुकसान हो जाता है। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं पोटास के बारे में कि गन्ने की फसल के अंदर पोटास के क्या महत्व हैं, पोटास को हमें किस रूप में देना चाहिए, क्या दानेदार पोटाश डालनी चाहिए या फिर हमें इसका स्प्रे करना चाहिए, और यदि हम पोटाश अपनी फसल के अंदर डालते हैं, गन्ने के अंदर डालते हैं, तो पोटाश हमें कितने बार डालना चाहिए और कितने कितने दिन के अंतराल पर डालना चाहिए। दूसरा किसान भाइयों, इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, इसकी क्या डोज है, क्या कीमत है और ये कितने दिन तक हमारी फसल के ऊपर काम करता रहता है और किस किस तरीके से हमारी फसल को रोगों से या फिर बीमारियों से बचाने में सक्षम है भी, या फिर सिर्फ इसे डालकर हम अपने पैसे की बर्बादी कर रहे हैं। सब कुछ किसान भाइयों बड़े अच्छी तरीके से वीडियो में बताने वाला हूं। ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं होगी, लेकिन वीडियो में जितनी बातें भी की जाएंगी सब काम की बातें होंगी, तो कृपया वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले किसान भाइयों मैं आपको बता दूँ कि यदि हमारी फसल के अंदर, हमारे गन्ने के अंदर एक बार किसी भी तत्व की कमी आ जाती है तो उस तत्व की कमी को पूरा करने के लिए हमें अपने खेत के अंदर कुछ खाद डालने पड़ते हैं या फिर स्प्रे करने पड़ते हैं, तभी जा कर के उस चीज़ की जो पूर्ति है वो हो पाती है। लेकिन कोशिश हमें ये करनी चाहिए कि कमी आने से पहले ही यदि हम उस तत्व को अपने खेत के अंदर डाल देते हैं, तब किसान भाइयों हमारा जो उत्पादन होता है, हमारा जो एवरेज होता है वो ज़्यादा निकल करके आता है। यदि आप एक तरीके से एग्जाम्पल में समझ सकते हैं, किसी व्यक्ति की अगर तबीयत ख़राब हो जाती है और तबीयत ख़राब होने के बाद उसे दवाई देते हैं तो उसे रिकवरी होने में, उसे सही होने में थोड़ा सा समय लगता है। लेकिन आपको लगता है कि तबीयत ख़राब होने वाली है, उससे पहले ही यदि हम उसका ध्यान रखें, उसके खान पीन में थोड़ा सा ध्यान रखें, तो किसान भाइयों उसे कोई भी दिक्कत फिर नहीं आती। तो उसी तरीके से आपकी फसल है, उस फसल को भी आपको इसी तरीके से समझना है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि पोटास क्या है और इससे हमें क्या क्या फ़ायदे मिलते हैं। पोटास एक आवश्यक पोषक तत्व है पौधे की वृद्धि में और विकास के लिए। पोटास एक बहुत ही शानदार, आप इसे खाद कह सकते हैं, एक इसे तत्व कह सकते हैं। जिस तरीके से किसान भाइयों नाइट्रोजन की आवश्यकता पड़ती है, फास्फोरस की आवश्यकता पड़ती है, उसी तरीके से हमारे गन्ने की फसल के लिए पोटास की भी बहुत ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है। पोटास फसल को मौसम के प्रतिकूल बनाता है। जैसे मान लीजिए किसान भाइयों बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, तो बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ने पर हमारी फसल को, हमारे गन्ने को सहन करने की शक्ति देगा। मान लीजिए बहुत ज़्यादा ओला पड़ रहा है या फिर पाला पड़ रहा है, उस कंडीशन में भी यदि पोटास हमने गन्ने की फसल के अंदर दी हुई है, लगाई हुई है, तो उससे किसान भाइयों हमारी जो गन्ने की फसल होगी वो बची रहेगी, उस पर ज़्यादा असर मौसम का नहीं पड़ेगा, तो इसलिए भी आप इसे दे सकते हैं। पोटाश जड़ों की समुचित वृद्धि करके फसल को उखड़ने से बचाता है। मतलब कहने का किसान भाई, यदि पोटाश का उपयोग गन्ने की फसल के अंदर किया है तो हमारी गन्ने की फसल एकदम आसानी के साथ नीचे नहीं गिरती, क्योंकि ये तने को भी मजबूत करता है और जड़ों को भी मजबूत करता है। तो इससे हमें ये भी फ़ायदा देखने को मिलता है। पोटाश के प्रयोग से पौधे की जो कोशिकाएं होती हैं, दीवारें होती हैं, ये किसान भाइयों काफ़ी मोटी हो जाती हैं, यानी कि वही जो गन्ने की लेंथ होती है, गन्ने का जो तना होता है वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो जाता है, जिससे हमारी फसल नीचे नहीं गिर पाती। जिन फसलों में पोटाश की मात्रा पूरी मिलती है उन फसलों की जो हमारे उत्पादन होता है वो लगभग पंद्रह प्रतिशत तक बढ़कर मिलता है, मतलब मुकाबले उनके जिन फसलों के अंदर पोटाश की कमी पाई गई है। तो अपने खेत के अंदर पोटाश की कमी बिल्कुल भी ना आने दे। अब पोटाश की कमी को किसान भाइयों किस तरीके से हम पहचान सकते हैं, सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके बारे में। तो पौधे की जो वृद्धि होगी, जो विकास होगा, वो किसान भाइयों रुक जाएगा। पत्तियों का जो रंग होता है वो गहरा हो जाना शुरू हो जाएगा। पुरानी पत्तियां जो होंगी, जो उनके किनारे होंगे वो पीले पड़ने शुरू हो जाएंगे। बाद में उनके जो पत्ते होंगे वो धीरे धीरे साइड से उनके किनारे सूखने शुरू किसान भाइयों हो जाते हैं। यदि एक बार फसल के अंदर इस तत्व की कमी आ जाती है, पोटाश की कमी आ जाती है, तो आप समझ सकते हैं कि आपकी जो फसल है उसके अंदर फिर आपको नुकसान सौ प्रतिशत देखने को मिलेगा ही मिलेगा। चाहे आप उसके अंदर फिर खाद डाल दीजिए या फिर स्प्रे कर लीजिए, क्योंकि किसान भाई जब तक हम अपने खेत के अंदर इन दिक्कतों को, इन परेशानियों को पहचान पाते हैं, तब तक काफ़ी देर हो चुकी होती है और तब तक जो है हमारी फसल काफ़ी ज़्यादा नुकसान कर चुकी होती है। तो हमें कोशिश करनी है कि कमी आने से पहले ही हमें अपनी फसल के अंदर पोटाश का उपयोग कर लेना है। और यदि पोटाश का उपयोग किसान भाई आप पहले ही कर लेते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा फायदे फिर देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं पोटाश का जो उपयोग है वो हम किस किस तरीके से किस किस समय पर अपने गन्ने की फसल के अंदर कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, जो आपको पोटाश का उपयोग करना है गन्ने की फसल के अंदर, वो दो बार अवश्य करना चाहिए। दो बार करेंगे बहुत ही बेहतरीन और शानदार रिजल्ट किसान भाइयों आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जब भी हम अपने गन्ने की बुआई करते हैं, गन्ने की बुआई करते समय हमें पोटाश का उपयोग करना चाहिए। चाहे तो आप एन पी के बारह बत्तीस सोलह जो खाद हम डालते हैं उसके रूप में आप पोटाश का उपयोग कर सकते हैं, या फिर किसान भाइयों जो हमारी म्यूरेट ऑफ पोटाश आती है उसके रूप में भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। क्योंकि जिस समय पर हम बुआई करते हैं, यदि उस समय पर एक संपूर्ण खाद हम अपने गन्ने की फसल के अंदर डाल देते हैं तो हमारा जो गन्ना होता है वो अच्छी तरीके से ग्रोथ करता है और शुरुआत से ही उसके अंदर किसान भाइयों टिलरिंग, कल्ले और पौधे का एक समुचित विकास जो है होकर के चलता है। इस समय पर यदि हम इसकी मात्रा की बात करूं तो किसान भाई बुआई के समय आप 25 से लेकर 30 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से यदि आप पोटाश का उपयोग करते हैं तो बहुत ही पर्याप्त मात्रा रहती है हमारी गन्ने की फसल के लिए। वैसे यदि किसान भाइयों आप अपने यहाँ की मिट्टी की जांच यदि करवा लेते हैं तो उससे आपको बिल्कुल सही आइडिया हो जाता है कि आपको अपने खेत के अंदर कितनी मात्रा पोटाश की डालनी चाहिए। लेकिन यदि आपने मिट्टी की जांच नहीं करवाई है तो जो मात्रा मैं आपको बता रहा हूँ ये बिल्कुल सफिशिएंट मात्रा है। इतनी मात्रा आप डालेंगे तो ना ही तो आपको कोई भी नुकसान देखने को मिलेगा, सिर्फ फ़ायदे ही फ़ायदे किसान भाइयों आपको देखने को मिल जाएंगे। तो 25 से लेकर 30 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप म्यूरेट ऑफ पोटास को बुआई के समय पर डाल सकते हैं। पोटास के मैं आपको एक दो फायदा और बता दूं कि हमारा जो गन्ना होता है किसान भाई इससे मोटा होकर के चलता है। गन्ने के अंदर वजन भी किसान भाइयों इससे काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा, गन्ना आपका हरा भरा रहेगा, गन्ने के अंदर रोग भी किसान भाइयों काफ़ी कम लगेंगे। यानी कि कुल मिलाकर के पोटास के बहुत सारे फायदे आपको अपने गन्ने की फसल के अंदर देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं दूसरी बार जो हमें पोटास का उपयोग करना है वो किस समय पर पोटास का उपयोग करना चाहिए। तो इसकी बिल्कुल सही डोज के बारे में आपको बता दूं, जिस समय पर हमारी गन्ने की फसल के अंदर गन्ना पड़ना शुरू हो जाता है, यानी कि जो हमारी गन्ने की पोई होती है, जब गन्ना बनना शुरू हो जाए खेत के अंदर, उस समय पर भी किसान भाइयों आपको पोटास का उपयोग करना चाहिए, क्योंकि उस समय पर उपयोग करने से गन्ने की मोटाई बढ़नी शुरू हो जाती है, गन्ने के अंदर चीनी की मात्रा बढ़नी शुरू हो जाती है। उस समय पर आप चाहें तो म्यूरेट ऑफ पोटाश दोबारा भी डाल सकते हैं, इतनी ही मात्रा में, यानी कि 25 से 30 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप डाल सकते हैं। और यदि आप चाहें तो इसे ना डाल करके जो किसान भाई हमारा सल्फेट ऑफ पोटाश आता है, यानी कि S O P N P K zero zero पचास जो हमारा आता है, उसकी मात्रा भी किसान भाई आप उपयोग में ला सकते हैं। उसकी मात्रा की यदि मैं बात करूं तो हमारी गन्ने की फसल के अंदर लगभग डेढ़ किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको एसओपी यानी कि एनपीके जीरो जीरो पचास लेना चाहिए और उस खेत के अंदर लगभग 160 से लेकर 180 लीटर पानी डाल करके उस मिक्सर के अंदर और तब इसका स्प्रे अपने गन्ने की फसल के ऊपर आप करेंगे, तब भी किसान भाइयों पोटास की पूर्ति हो जाएगी और गन्ना आपका बहुत ही सुंदर होकर के चलेगा। तो इस तरीके से आप इसे डाल सकते हैं। अब बात करते हैं कितने दिन तक ये कार्य करता है। तो इसकी आवश्यकता बहुत ज़्यादा हमारी फसल को नहीं पड़ती है। तो यदि आप दो बार इसका उपयोग करेंगे तो पूरी फसल के अंदर आपके शुरू से लेकर लास्ट तक पोटास की कमी नहीं आएगी और बहुत ही शानदार तरीके से आपका गन्ना होकर के चलेगा। यदि मैं खर्च की बात कर लूँ तो जो हमारा एमओपी वाली पोटास आ रही है, इसका जो बैग है अब लगभग 1800 से लगा करके 1900 रुपये के आसपास हो गया है। जबकि हमारा सल्फेट ऑफ पोटास जो हमारा आता है एनपीके जीरो जीरो पचास, ये किसान भाइयों सौ रुपये से लगा करके डेढ़ सौ रुपये के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा। तो पोटास के बारे में एक कंप्लीट जानकारी मैंने आपको बताई है। यदि वीडियो थोड़ी भी पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलेंगे किसान भाइयों एक नई वीडियो में, तब तक के लिए सभी प्यारे किसान भाइयों को जय हिंद, जय भारत, जय किसान, वंदे मातरम।